सो हे गाइस कैसे हो आप सब आप सब का फिर से सवागा तुमारे एक नए वीडियो में अगर आपके पास एक मॉनिटाइज यूट्यूब चैनल है जिसका अर्निक जो कि है गूगल एडसेंस में जाके जमा हो रहा है या अगर आपके पास एक वेबसाइट या ब्लॉग है जिसका जो अर्निक है वो गूगल एडसेंस में जाके जमा हो रहा है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आपका जो गूगल एडसेंस में पैसा जमा हो रहा है उसमें आप कैसे आड करोगे तो बैसिकलिए वीडियो जो किए मैं बना रहा हूँ आप लोगो सिखाने के लिए कि आपको teryर कम की सब्सक्रणिच्णे सब्सक्राइम के पर देता है ठीक है जैसे कि आपको पता है Google Adsense में minimum 100 डॉलर होने से मिलता है तो जैसे ही आपका 100 डॉलर Google Adsense में क्रॉस होता है तो वैसे जो है आपका जो भी बैंक अगाउंट दिया हूए Google Adsense उसमें वह रिलीज हो जाता है पर उससे पहरे सबसे जरूरी होता है अगर आपके गूगल Adsense अकाउंट में अगर बैंक अकाउंट ही एड नहीं होगा तो Google Adsense आपको पेमेंट कैसे देगा तो आपका पेमेंट जो कि दzićके ब्राउज़र ओपे्न कर लो ट्रों कर लो कौई ब्राउजर को डेक्सटाप मोट में आन कर लो क्याना जोकी आप Google खुल ले organism ready कोई भी मिट्रोंव और सकता है कोई भी ब्राउजर आपके फन में है उसमें egy सूroe Google open कर लेना और आपको desktop मोड में कर लेना ठाकि आपका जो computer का तरह उसटेपका प्रिवीव आये तो एक वर आपको ऐसा कर लेते हो तो आपको Google गूगल में जाके search करना है मैं आपको पता ज है क्या search करना है आपको लिखना है AdSense जैसे कि मैं AdSense में bank account आपको add करने सिखाने वाला हूं तो इधर मैं AdSense लिखके सर्च करूँगा तो AdSense लिखके मैंने सर्च किया तो इधर बहुत सर्च रिलट आएगा तो इसके पहला नमबर का वेबसाइट दिख रहा है और इसके नीचे में इधर साइन लिखावा दिख रहा है तो यह वाले साइन के बटन के हम लोग को क्लिक करेंगे तो फिर से एक पेज लोट लेगा इधर में जो कि हम लोग को अपना email ID डालने के लिए बोल रहा है तो इधर हम लोग को अपना email ID से login करना पड़ेगा जो भी email ID से हम लोग का AdSense अकाउंट बना हुआ है तो इधर में मैं अपना AdSense अकाउंट वाले email ID डाल देता हूं और फिर मैं आपको आगे शो करता हूं जैसे कि आप देख सकते हो मैंने जो है अपना email ID और password डाल दिया और हमारा जो अकाउंट हो लोग इन हो के आगया AdSense का तो इसी तरीके से आपको भी अपना जो भी AdSense अकाउंट लोग इन कर लेना है एक और आप लोग इन कर देते हो इसमें जो कि है आपको बैंक अकाउं चीज खुलेगा जिसमें की लिखाव है payment info तो यह payments info पे आपको क्लिक कर देना है आप payments info पे क्लिक करोगे तो इधर जो कि है आपका जो भी earnings हो आपको शो करेगा तो by default जो earning पहले शो करता है वो शो करता है website का तो यह जो है मेरा website का earning है पहले का तो यह जो कि एधर 53.01 डॉल तो आपको Google Adsense आपके अकाउंट में payment नहीं देगा तो अगर मैं इधर 100 डॉलर प्लस कर लेता हूँ पैसा और जो कि है मैं अगर withdraw लेना चाहता हूँ तो withdraw के लिए कुछ नहीं करना आपको simply bank account करना पड़ता है ठीक है तब bank account अगर आपको website के लिए अट करना है तो आप यह उसका payment के लिए हम लोग simply क्या करेंगे इधर उपर में देखेंगे उपर में जाम लोगा payments account लिखावा है इसमें AdSense India है इसमें लोग क्लिक करेंगे ठीक है इसमें क्लिक करने के बाद हम लोग अभी selected उदर लिखावा है इंडिया यूस डॉलर तो इससे हम लोग को नीचे आप देख सकते YouTube लिखावा है यह बड़े बड़े अक्षर में अब देख लो इदर YouTube लिखावा है यूटूब के नीचे जो इधर लिखावा है इंडिया यूस डॉलर हम लोगो इस पे क्लिक कर देंगा इन इस पे मैंने क्लिक किया थो हमारा लोड ले रहा तो असे वेट क करूंगा तो इसका भी process हुए यह आपको अगर add करना है तो यह नीचे में add payment method का button अप इस पर click करोगे ठीक है तो इस पर click करता हूँ आप जब add payment method पर click करोगे तो उसके बाद जो कि है, आपके पास कूछ step जो भाद को बैंग नाम दिया हुआ है आपका जो भी नाम से अकाउंट अपको इह इनंग जो भी उपा कनां यह इस नाम है विधर कोड कि यहीं लोग को भरने में बहुत ज्यादा लोग को प्रॉब्लम माता है ठीक है स्विफ्ट बीये सी कोड क्या रहता है कि एक कोड रहता है जो कि आपको अपको help करता है फोरें से पेमेंट रिसीफ करने के लिए अगर आप कोई भी दूसरे कंट्री से पेमेंट रिसीफ कर रहे हो वायर ट्रांसफर के तुरू तो आपको जो कि है Swift BIC code बहुत जदा important रहता है यह जो code है आपको अपने bank में मिल जाएगा अपने bank में जाके पता करो Swift Code क्या होता है तो लोग बता देंगे अगर आप जाके पूछोगी कि कोई भी आपका ब्रांच मेंजर यह कैशियर किसी से बीजा के आपके बैंक का तो लोग पहले बोलेंगे कि स्विफ्ट कोड आपको क्या काम है नहीं है नहीं तो कितने लोग बोलेंगे कि अच्छा आप आप आपके पूछना जाते हो तो उनको नहीं क्लियरली बता देना कि मैं जो कि है इंडिया से बाहर से पेमेंट लेना चाहता ह। डॉलर्स में पेमेंट आएगा दूसरी कंट् से इसलिए जो कि है मेरे को सिफ्ट कोड चीए तो बैंक वाले लोग जो भी होंगे आपके वो प्रोवाइट करा देंगे को को ब्रांच का जो है बड़े-बड़े बैंक का देकि शिफ्ट कोड रहता है या इंडिया में जैसे कि हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया अगर आपको बैंक में बैंक नहीं मिल रहे तो आप गूगल में जाकर रिसर्च कर सकते हो तो आपको सिफ्ट कोड बहुत आसानी से मिल जाएगा तो आपना जो भी बैंक का सिफ्ट कोड आप एंटर करोगे उसके बाद जो कि है इधर नीचे में एकाउंट नमबर होगे फिर वही बैंक अकाउंट नमबर को इधर दुवारा से इंटर करोगे और उसके बाद जो कि है आपको कुछ भी नहीं करना है चेड़ चार कुछ भी नहीं यह प्राइमरी पर ही सेलेक्ट रहने देना है उसके बाद आपको सेफ क्लिक कर देना है तो पहले मैं इसको हूं कर देता हूं अब इतना करने के पाद इसी हैं मैंने आपको बताया इसको प्रायमेरी से ये Concept कर देना है सेफ के HC करता हूं तो थोड़ा सा वेट करते हैं बिढ दीग debates है कि जैसे कि आप देख सकते हूं कुछ देर लोड लेने के बाद जो कि है हमारा बैंक अकाउंट इदर एड हो चुका है जैसे कि आपको मैं दिखाना चाहूंगा और हमारा बैंक अकाउंट का अधर नाम भी शो कर रहा है जो नाम से मेरा बैंक अकाउंट खुला हूँए और जैसे कि मैंने आपको नीचे में दिखाया था कि हुदर प्राइमरी पे हम लोग सेलिट किये थे तो होगा क्या कि यह पूरा होके जब 100 डॉलर पहुंचेगा हमारा जो पेमेंट है जो गूगल है हमारे बैंक अकाउंट में भेश देगा अब हम लोगो कुछ नहीं करना एक वार आपने बैंक अकाउंट डाल दिया तो जैसे ही आपका 100 डॉलर कंप्लीट होता है और पेमेंट का डेट आता है अगर फैसे जोटा से वीडिए पसंद आ है अगरि वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में एक लाइक जरू दते न और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो नीचे में लाल गलड शुस्क्राइब कर बतन है तो मिलते हैं एक्ष पीडियो में तो तक लि बाइ बाइ और चेहिन